Hello everyone, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में आज के इस वीडियो में Class 9 के Science के Class 9 के Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले weekly test के लिए अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। साथ ही ये क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को दोस्तों में शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन को देखिए। पहला क्वेश्चन गिवन है, टीका यानी कि वैक्सीनेशन का आविष्कार किसने किया था? जेम्स सिम्पसन ने, एडवर्ड जेनर ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने या क्रिस्टियन बर्नार्ड? तो इसका राइट आंसर एडवर्ड जेनर होगा। एडवर्ड जेनर ने वैक्सीनेशन का आविष्कार किया था और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने एंटीबायोटिक का आविष्कार किया था। एंटीबायोटिक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग होगा एंटीबायोटिक, और टीका हो जाएगा एडवर्ड जेनर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मियादी बुखार यानी कि टाइफाइड फीवर किस कारण होता है, किस कारण से होता है? वायरस, जीवाणु, फफूंद या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जीवाणु होगा, यानी कि जो टाइफाइड होता है वो बैक्टीरिया से होता है, वो बैक्टीरिया से होता है टाइफाइड। तो इसका राइट आंसर जीवाणु होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, अब वायु द्वारा फैलने वाला रोग है। वायु द्वारा फैलने वाला रोग को देखिए, खांसी जुकाम होगा, हैजा होगा, डेंगू डेंगू बुखार होगा या एड्स होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खांसी जुकाम। वायु द्वारा फैलने वाला रोग एक खांसी जुकाम होता है। हैजा जो होता है ये जल जनित रोग होता है, ये जल जनित रोग होता है। और डेंगू फीवर जो, डेंगू बुखार जो होता है ये वायरस से होता है। और एड्स जो होता है ये भी वायरस से होता है, एचआईवी वायरस से होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, निम्न में कौन सा जल जनित रोग है? चेचक, मलेरिया, हैजा या तपेदिक। तो राइट आंसर हैजा हो जाएगा। हैजा जो है ये जल जनित रोग है, तो इसका राइट आंसर हैजा हो जाएगा। और मलेरिया जो होता है ये प्लाज्मोडियम से होता है, प्लाज्मोडियम से मलेरिया होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए किस जानवर के काटने से रेबीज वायरस फैलता है? कुत्ता, बिल्ली, मच्छर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर कुत्ता होगा। याद रखिएगा कुत्ता के काटने से रेबीज वायरस फैलता है। और याद रखना इससे हाइड्रोफोबिया हो जाता है। हाइड्रोफोबिया यानी कि जल से भय लगने लगेगा, पानी से भय लगने लगेगा। तो किस जानवर के काटने से रेबीज वायरस फैलता है? कुत्ता हो जाएगा राइट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। निम्न में से कौन से एक विकल्प द्वारा एचआईवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होती है? मच्छर का काटना, एक ही सुई का बहुप्रयोग, यौन संबंध या स्तनपान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो मच्छर का काटने से नहीं होगा। एचआईवी यानी कि एड्स होता है, एड्स होता है तो मच्छर का काटना से एचआईवी नहीं फैलेगा। एक ही सुई का बहुप्रयोग, इससे एड्स होगा, यौन संबंध से होगा, स्तनपान से होगा। तो इसका राइट आंसर मच्छर का काटना होगा।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। निद्रा रोग उत्पन्न करता है ट्रिप्नोसोमा, कवक, वायरस या प्लाज्मोडियम। तो इसका राइट आंसर ट्रिप्नोसोमा होगा। ट्रिप्नोसोमा से निद्रा रोग होता है। और याद रखना एक सीसी फ्लाई होता है, सी सी यानी कि सी सी जो मच्छर होता है इसके काटने से निद्रा रोग होता है, यानी कि निद्रा रोग का जो वाहक होता है वो सी सी फ्लाई होता है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। डेंगू परजीवी का वाहक है मादा एडिस मच्छर, मादा एनोफिलिस मच्छर, घरेलू मक्खी या कॉकरोच। तो इसका राइट आंसर होगा मादा एडिस मच्छर। मादा एडिस मच्छर से क्या होता है? डेंगू होता है। और डेंगू जो होता है ये वायरस से होता है। डेंगू जो होता है वायरस से होता है और इसका वाहक मादा एडिस मच्छर होता है। मादा एनोफिलिस मच्छर से मलेरिया होता है, मलेरिया होता है मादा एनोफिलिस मच्छर से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। संचरणीय रोगों का मुख्य कारक क्या है? चींटी, ड्रैगन मक्खी, मकड़ी या घरेलू मक्खी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घरेलू मक्खी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया था? ऑप्शन को देखिए, पेनिसिलिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर पेनिसिलिन होगा। सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया था ना? पेनिसिलिन। प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक का आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, याद रखिएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने एंटीबायोटिक का आविष्कार किया था। तो इसका राइट आंसर पेनिसिलिन होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था? Edward Jenner, Robert Koch, Paul Kendrick या अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो इसका राइट आंसर एडवर्ड जेनर होगा। चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था? एडवर्ड जेनर होगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? ट्रेजर ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, वैक्समैन या लुइस पाश्चर। तो इसका राइट आंसर लुइस पाश्चर होगा। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने एंटीबायोटिक यानी कि प्रतिजैविक की खोज की थी। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने एंटीबायोटिक का आविष्कार किया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, और लुइस पाश्चर ने रेबीज के टीका का आविष्कार किया था। और जो रेबीज होता है ये कुत्ता के काटने से होता है और क्या होता है, रेबीज वायरस से होता है और हाइड्रोफोबिया हो जाता है। रेबीज से क्या होता है, हाइड्रोफोबिया हो जाता है, यानी कि आपको पानी से भय लगने लगेगा। तो इसका राइट आंसर लुइस पाश्चर होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटोजोआ के कारण होने वाले एक रोग का नाम है हैजा, मलेरिया, पोलियो या एड्स। प्रोटोजोआ यानी कि मलेरिया होता है, प्रोटोजोआ यानी कि मलेरिया होता है। और जो वाहक होता है क्या नाम है, वाहक का नाम क्या है ना, मादा, मादा, मादा एनोफिलिस मच्छर होगा जो मलेरिया का वाहक होगा। तो इसका राइट आंसर मलेरिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एड्स किस विषाणु द्वारा उत्पन्न होता है? एच आई वी यानी कि ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस से होता है एड्स, यानी कि इसका राइट आंसर एच आई वी होगा, एच आई वी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
विषाणुओं के कारण होने वाले एक बीमारी का नाम है। विषाणुओं यानी कि वायरस से, वायरस से जो वायरस से होने वाला एक बीमारी का नाम है। हैजा बैक्टीरिया से होता है जो कि जल जनित होता है, टाइफाइड बैक्टीरिया से होता है, टीबी बैक्टीरिया से होता है, पोलियो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो पोलियो, पोलियो वायरस से होता है, पोलियो वायरस से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर पोलियो होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अल्पता बीमारी कहते हैं, अल्पता बीमारी कहते हैं हैजा को, बुखार को, बेरी बेरी को, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर बेरी बेरी होगा। बेरी बेरी जो होता है वो विटामिन बी वन की कमी से होता है, विटामिन बी वन की कमी से होता है। और जो हैजा होता है ये क्या होता है, जल जनित रोग होता है, ये जल जनित रोग होता है और बैक्टीरिया से होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए ये अंतिम क्वेश्चन है, अंतिम क्वेश्चन को देखते हैं। वायरस से होने वाला सामान्य रोग है, खांसी जुकाम, हैजा, मलेरिया या कालाजार। तो इसका राइट आंसर होगा खांसी जुकाम। खांसी जुकाम जो होता है ये वायरस से होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.